आपको कई बार कि लाने की कोशिश किया है, आपको हजम नहीं हुआ, उल्टी दोस्त रख नहीं इसलिए मत मंदे, कैप्सुल खाने के लिए हासमा बढ़ाईए अभी। आपको कई बार कि लाने की कोशिश किया है, आपको हजम नहीं हुआ, उल्टी दोस्त रख नहीं हुआ, उल्टी दोस्त रख नहीं हुआ, इसलिए मत मंदे, आपको कई बार कि लाने की कोशिश किया है, आपको हजम नहीं हुआ, उल्टी दोस्त रख नहीं हुआ, इसलिए मत मंदे, कैप्सुल खाने के लिए हासमा बढ़ाईए अभी। का करें आपकी एक संचुके, आपकी छोटी सी, आपकी छोटी सी, कि मोदी जी चले गाएंगा तो भी जपी को राप नहीं है, और शिपाल जी दोस्त रख नहीं हुआ, इसलिए आपको सब जान कारी है, तारिक जी की आतों को मैं जानता हूँ, ये डिवेट को डिरेल करते ह अदर करीं आपके जी को लेना चाहूँगी, आपको लगता है कि जो पार्टी के अंदर ये फूठ है या पर नाराजगी है, टिकित ना मिलने को लेकर असनतुष्टी है, उसका असर आपको लगते कि इस पर चुनाफ में पड़े का और पार्टी इस चीज को दरकिनार कर र अगर देखा जा तो असर नहीं पड़ेगा, उसके पीछे रीजन है, जब और गिनाइजेसन या संगठन बड़ा मजबूत होता है, और एक नेता, जो सिंगल आदमी होता है, जैसे पुनिया जी हो गए, ये हो गए, तो उनकी ताकत जो है, अकेले उनकी ताकत संगठन के सामन कुछ नहीं होती है, टेक्निकल एनालिसिस ये है, कि अगर कोई ऐसा नेता हो, जिसकी ताकत संगठन के बराबर है, या उसको प्रभावित कर सकती है, जैसे अगर मोदी जी अभी बीजेपी से अलग हो जाए, तो बीजेपी कोलैप्स हो जाए, या पिछले चुनवा में दे एक्सप्ट एक या दो आदमियों को छोड़के, इंडिविजुल किसी और नेता की टाकत उतनी नहीं है कि वो संगठन के निव को इला सके, तो बीजेपी पर फर्क नहीं पड़ेगा, दूसरा कोई और होता, तो मैं मान सकता था, कि हाँ इसके चले जाने से संगठन पर फर इनने बाद दूंगा कि आज सवरे पता नहीं कल भी खाये थे, आज भी ग्यान वर्दक कैप्सूल जादा खा के आते हैं, हमको भी एकाद ग्यान वर्दक कैप्सूल की हम भी खा ले भाई, तो वह आपको हासम नहीं होगा, तारिक साहब, आपको कही बार किलाने की कोशिश अब आजिये, इन सब चीजों पर उलुचूंगा नहीं, लेकिन इतना जरूर है ग्यान वर्दक कैप्सूल खाने के लिए हासमा भाईए, तो वह आपकी छोटी सी, आपकी छोटी सी, वहासमा मेरा बढ़ा हुआ है, लेकिन आपकी ग्यान वर्दक कैप्सूल जो वह बीजे आपकी मिश्रा जी, इन तस्पीरों को देखकर आप क्या बोलेंगे, आपकी बात बीच में रह गी थी, जब आप बात कर रहे थे तारिक साब से, उनके पास भी जाएंगे लेकिन आपनी बात पूरी कीजे, नहीं देखिए, मैं यह बोल रहा था कि जैसे बात अभी यह चल आपने बहुत किया है, पिछली बार समाजवादी पार्टी ने विकास किया था और काम बोलता है करके कैमपेंच चलाया था, काम तो नहीं बोला लेकिन उनकी बोलती जरूर बंद हो गई, सेम यही चीज आज की डेट में जो सत्ता पक्ष है BJP, ठीक है आपने विकास बहु विकास जो हमने किया, वो मुद्धे हमारे लिए इंपोर्टेंट नहीं है, नोट बंदी इतना बढ़िया काम किया, आपने उस पे नहीं मांगा सड़के बनवाई हाईवे, किसी भासण में किसी का कोई जिक्र ही नहीं है, कि हमें इसलिए वोट दे दो क्योंकि हम 27 जा रहा है, चुनाओ के पहले किसानों के खाते में सरकारी तरीके से 2000 रुपए, वोट कैसे मांगा जा रहा है, हम जीतेंगे तो आपको 72 हुजा हजार रुपए देंगे, वोट कैसे मांगा जा रहा है कि हम ये करजे माफ कर देंगे, वोट कैसे माना जा रहा है कि असली और जन्मजात पिछड़े हम है वो तो फरजी है वो तो नकली है कहने का मतलब मैम यह है चुनाव अपने असली रूप में आ गया है पाल्टियों का और नेताओं का असली चेहरा दिख रहा है कोई भी पाल्टी विगास के नाम पे वोट नहीं मांग रही है सिद्ध कर रहे हैं कि मैं समझता हूं जन्ता को समझना चाहिए यह निताओं का जो यह च्छद्म आवराण है हम लोगों को जन्ता को एजुकेट करना चाहिए कि इनके जासों में नहीं आना चाहिए कर दो चाहिए झाल झाल